नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel true and details में। तो दोस्तों, ये हमारा सामान्य अध्ययन का प्रैक्टिस सेट 20 होगा, जिसमें 25 महत्वपूर्ण प्रश्न को कवर किया गया है दोस्तों, जो कि आपके एनटीपीसी परीक्षा और ग्रुप डी परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अंत तक देखिएगा, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। और 25 में से आप कितने प्रश्न कर पाते हो वो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। और अंत में हमने आपसे एक सवाल भी पूछा है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, रक्त का लगभग कितने प्रतिशत भाग प्लाज्मा है? एक साठ प्रतिशत, दो नब्बे प्रतिशत, तीन तीन प्रतिशत, चार पचपन प्रतिशत। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक, साठ प्रतिशत। रक्त का लगभग साठ प्रतिशत भाग प्लाज्मा है दोस्तों, याद रखिएगा साठ प्रतिशत भाग। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सर्प है, यानी सांप। घोंसला बनाने वाला मात वाला एकमात्र सर्प है। एक कोबरा, दो नागराज, तीन अजगर, चार एनाकोंडा। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो नागराज। याद रखिएगा दोस्तों नागराज। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। कॉकरोच के हृदय में कितने कक्ष होते हैं, यानी चैम्बर? तो ऑप्शन देखते हैं। एक चार कक्ष, दो आठ कक्ष, तीन तेरह कक्ष, चार छः कक्ष। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन, तेरह कक्ष होते हैं कॉकरोच के, जिसे तिलचट्टा बोला जाता है। तो उसके हृदय में तेरह कक्ष होते हैं दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। शरीर में रक्ताल्पता की बीमारी को किस नाम से जाना जाता है? एक पीलिया, दो एनीमिया, तीन रक्त क्षीणता, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो, एनीमिया के नाम से जाना जाता है, जिसमें जिसके शरीर में रक्त की कमी हो जाती है उस बीमारी को एनीमिया बोला जाता है। और रक्त क्षीणता दोस्तों हीमोग्लोबिन की कमी के कारण होता है, याद रखिएगा। वैसे अगर माना जाए तो रक्तअल्पता और एनीमिया और रक्त क्षीणता ये तीनों एक ही बीमारी है दोस्तों, एक ही वजह भी है। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अगर वायुमंडल ना हो तो दिन की लंबाई पर क्या प्रभाव पड़ता? एक कम हो जाती, दो बढ़ जाती, तीन कोई फर्क नहीं पड़ता, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक, कम हो जाती, दिन की लंबाई कम हो जाती दोस्तों। अगर वायुमंडल ना होता तो दिन की लंबाई कम हो जाती दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। बिजली चमकने के कारण हवा में मौजूद ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का कुछ भाग किसमें परिवर्तित हो जाता है? एक मोनोऑक्साइड में, दो नाइट्रोजन ऑक्साइड में, तीन कार्बन डाइऑक्साइड में, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो, नाइट्रोजन ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का कुछ भाग, याद रखिएगा दोस्तों बिजली चमकने के कारण। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। फेरेल का नियम हवा के किस भौतिक कार्य से संबंधित है? एक दाब से, दो आर्द्रता से, तीन दिशा से, चार उपर्युक्त तीनों से। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन, दिशा से, याद रखिएगा दोस्तों दिशा से। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं।
किसी वस्तु का वेग दोगुना करने से उसकी गतिज ऊर्जा कितनी हो जाती है? एक दोगुनी, दो आठ गुनी, तीन छह गुनी, चार चार गुनी। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार, चार गुनी हो जाती है। किसी वस्तु का वेग दोगुना करने से उसकी गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाती है दोस्तों, याद रखिएगा, गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाती है। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। गंधक के साथ रबर को गर्म करने की क्रिया को क्या कहते हैं? एक वल्कनीकरण, दो निस्तापन, तीन यशद लेपन, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक वल्कनीकरण। याद रखिए दोस्तों वल्कनीकरण। और निस्तापन और यशद लेपन क्या होता है दोस्तों? तो निस्तापन होता है दोस्तों अयस्क में मिले बाष्पशील अशुद्धियों को दूर करने के लिए विस्थापन प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है दोस्तों, याद रखिएगा, अयस्क में मिले बाष्पशील अशुद्धियों को दूर करने के लिए निस्तापन प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है। और यशद लेपन क्या है दोस्तों? लोहे एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उन पर जस्ते की पतली परत चढ़ाने की विधि को यशद लेपन कहते हैं दोस्तों, याद रखिएगा, पतली परत चढ़ाने की विधि को याद रखिएगा। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। हवाई जहाज को बनाने में कौन से फाइबर का प्रयोग किया जाता है? एक आयरन फाइबर, दो कार्बन फाइबर, तीन उपर्युक्त दोनों, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो, कार्बन फाइबर का प्रयोग किया जाता है दोस्तों, याद रखिएगा। हवाई जहाज जो अंतरिक्ष में भेजे जाते हैं उसके लिए। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। आंसू में कौन सा एंजाइम होता है जिनसे कीटाणु मर जाते हैं? एक टायलिन, दो पेप्सिन, तीन लाइसोजाइम, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन, लाइसोजाइम होता है आंसू में एंजाइम होता है जिसके कारण कीटाणु मर जाते हैं, इसी एंजाइम के कारण दोस्तों, लाइसोजाइम के कारण। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? ये तो सिंपल सा सवाल है, सभी जानते होंगे। फिर भी ऑप्शन देखते हैं, बाईस कैरेट, दो अट्ठारह कैरेट, तीन बीस कैरेट, चार चौबीस कैरेट। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार, चौबीस कैरेट का होता है शुद्ध सोना। याद रखिएगा दोस्तों, शुद्ध सोना चौबीस कैरेट का होता है। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। वेदों के संकलनकर्ता किसे माना जाता है? एक वाल्मीकि को, दो ऋषि दुर्वासा को, तीन महर्षि द्वैपायन वेदव्यास को, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों, आप लोग सभी जानते हो, तो इसका आंसर है तीन, महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास को वेदों का संकलनकर्ता माना जाता है दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। पुलकेशिन के द्वितीय, पुलकेशिन द्वितीय की राजधानी कहाँ थी? एक दिल्ली, दो हैदराबाद, तीन वातापी, चार मुंगेर। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन, ऑप्शन तीन वातापी, याद रखिएगा दोस्तों वातापी। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं।
महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के किस निर्णय को पोस्ट डेटेड चेक कह के ठुकरा दिया था? फिर से पोस्ट क्वेश्चन सुनिए दोस्तों। महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के किस निर्णय को पोस्ट डेटेड चेक कहकर ठुकरा दिया था? एक, क्रिप्स मिशन को, दो, गोलमेज सम्मेलन को, तीन, कैबिनेट मिशन योजना को, चार, इनमें से किसी को नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक, क्रिप्स मिशन योजना को पोस्ट डेटेड चेक कहकर ठुकरा दिया था दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। महात्मा गांधी ने अपने विचारों के प्रसारण हेतु किस समाचार पत्र का संपादन किया था? एक यंग इंडिया का, दो हरिजन का, तीन नवजीवन का, चार हिंदू स्वराज का। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो हरिजन का। याद रखिएगा दोस्तों, हरिजन समाचार पत्र का संपादन किया था अपने विचारों के प्रसारण के लिए दोस्तों, याद रखिएगा। और ये जो चारों जो ऑप्शन है दोस्तों, ये गांधी जी द्वारा ही किया गया है दोस्तों, यंग इंडिया का और हरिजन का, नवजीवन का और हिंदू स्वराज का भी गांधी जी ने ही संपादन किया था दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। संविधान का कौन सा अनुच्छेद सामाजिक समानता का अधिकार प्रदान करता है? एक अनुच्छेद पंद्रह, दो अनुच्छेद सोलह, तीन अनुच्छेद सत्रह, चार अनुच्छेद उन्नीस। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक अनुच्छेद पंद्रह। अनुच्छेद पंद्रह सामाजिक समानता का अधिकार प्रदान करता है दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। उच्चतम न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? सभी जानते होंगे दोस्तों, आप लोग सभी जानते होंगे। एक किरण बेदी, दो सुचेता कृपलानी, तीन एनी बेसेंट, चार फातिमा बीबी। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार फातिमा बीबी। इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों फातिमा बीबी उच्चतम न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश थी दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। लावा के प्रभाव से किस मिट्टी का निर्माण होता है? एक चिकनी मिट्टी, दो पथरीली मिट्टी, तीन काली मिट्टी, चार उपर्युक्त तीनों। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन काली मिट्टी का निर्माण होता है दोस्तों लावा के प्रवाह से। याद रखिएगा दोस्तों, लावा के प्रवाह से काली मिट्टी का निर्माण होता है। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। पाकिस्तान के समूह तट का भौगोलिक नाम क्या है? एक पश्चिम तट, दो पूर्वी तट, तीन मकरान तट, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन मकरान तट। याद रखिएगा दोस्तों मकरान तट। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। तिरुपति मंदिर किस राज्य में स्थित है? एक जम्मू में, दो झारखंड में, तीन उत्तराखंड में, चार आंध्र प्रदेश में। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों, सोच के बताइए। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन चार आंध्र प्रदेश में है दोस्तों तिरुपति मंदिर। याद रखिएगा आंध्र प्रदेश में है। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। किस देश ने अब तक सर्वाधिक बार वीटो का प्रयोग किया है? एक चीन ने, दो रूस ने, तीन फ्रांस ने, चार अमेरिका ने। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन दो रूस ने। रूस ने अब तक सर्वाधिक बार वीटो का प्रयोग किया है दोस्तों, याद रखिएगा। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं।
न्यास परिषद का मुख्यालय कहाँ पर है? क्या है दोस्तों? न्यास परिषद का मुख्यालय कहाँ पर है? एक मनीला में, दो काठमांडू में, तीन न्यूयॉर्क में, चार इनमें कहीं नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन तीन, न्यूयॉर्क में है दोस्तों। याद रखिएगा न्यास परिषद का मुख्यालय न्यूयॉर्क में, बहुत सारे मुख्यालय हैं दोस्तों, और न्यास परिषद का मुख्यालय भी है न्यूयॉर्क में। तो क्वेश्चन नंबर तेईस का ऑप्शन आंसर हो जाएगा दोस्तों न्यूयॉर्क में। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। चरित्रहीन पुस्तक किनकी कृति है? एक शरत चंद्र चट्टोपाध्याय, तीन रामाधारी सिंह दिनकर, तीन फणीश्वरनाथ रेणु, चार इनमें कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन एक शरत चंद्र चट्टोपाध्याय। चरित्रहीन पुस्तक इनकी कृति है दोस्तों, याद रखिएगा शरत चंद्र चट्टोपाध्याय का। तो चलिए हम आखिरी प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हम आखिरी प्रश्न, विश्व दूरसंचार दिवस मनाया जाता है एक एक मई को, दो पाँच मई को, तीन सत्रह जून को, चार सत्रह मई को। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन चार, सत्रह मई को बनाया मनाया जाता है विश्व दूरसंचार दिवस। याद रखिएगा दोस्तों सत्रह मई को। तो चलिए दोस्तों आपके लिए जो प्रश्न है देख लेते हैं। इंटरनेट के संबंध में डब्ल्यू डब्ल्यू का क्या अर्थ है? तो आप लोग सभी जानते होंगे दोस्तों, क्योंकि इंटरनेट चलाते हैं सभी। तो ऑप्शंस भी आपके सामने, लीजिए ऑप्शंस। तो इसका सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है दोस्तों। फिर से प्रश्न पढ़ता हूँ, इंटरनेट के संबंध में डब्ल्यू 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 का क्या अर्थ होता है दोस्तों, याद रखिएगा। तो इसका कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिएगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए दोस्तों, ताकि जितने भी मैं प्रैक्टिस सेट डालता हूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुँचे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज तक के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।